Hello friends, तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था कि luffy की बैटल चल रही होती है scesar से। इधर लॉ ने vergo को बीच से काट दिया होता है। अब आइए शुरू करते हैं। लॉ punk hazard को बीच से काट देता है, जिसके बाद पूरे punk hazard में भूचाल आ जाता है। वहां पर जो बच्चे होते हैं वो घबरा रहे होते हैं, सांजी लोग उन्हें संभालते हैं। तभी वहां पर जोरो भी पहुंच जाता है। अब ये सब एक साथ वहां से भाग रहे होते हैं। इधर हमें दिखाया जाता है जो vergo होता है, vergo बोलता है तुमने क्या बोला, तुमने बहुत डेयरिंग वाला काम किया है, तुम अब पीछे नहीं मुड़ सकते हो है। और वो उसके ऊपर हमला कर देता है। लेकिन तभी लॉ अपना रूम ओपन करता है। इधर हमें दिखाया जाता है जो चॉपर होता है वो मोचा का इलाज कर रहा होता है और उन्हें भी वहां से निकलना होता है। अब लॉ क्या करता है, वो vergo के बहुत सारे छोटे-छोटे टुकड़े कर देता है और लाइन से एकदम लगा देता है। जिसके बाद vergo बोलता है अरे यार कल का नाश्ता कैसे करूंगा। vergo बोलता है अरे यार ये तो परेशानी हो गई, लेकिन हाँ लॉ तुम्हें इसका पछतावा जरूर होगा। मैं तुम्हें बता दूं तुम जोकर का पास्ट नहीं जानते हो और वही तुम्हारे लिए मौत का कारण भी बनेगा। इसके बाद vergo बोलता है लॉ तुमने बस अभी थोड़े से फेम को छुआ है और तुम पूरी दुनिया से पंगा लेने जा रहे हो। ये दुनिया ताकतवर लोगों की है, स्मोकर इसे बताओ। लेकिन स्मोकर तो बस अपना सिगार जला रहा होता है क्योंकि अब नशे का टाइम हो जाता है उसका। vergo लॉ से और भी कुछ बोलने वाला होता है, लेकिन लॉ vergo का मुंह बीच से काट देता है और वो बोलता है कि तू मेरी चिंता छोड़, अपनी चिंता करना शुरू कर, क्योंकि ये लैब थोड़ी देर में फटने वाली है। अब लॉ और स्मोकर उस कमरे से निकल जाते हैं। scesar क्लाउन punk hazard की ऐसी हालत देख के समझ जाता है कि ये काम लॉ का है। अब क्या होता है, जो scesar होता है वो अपने साथियों से बोलता है कि एयर वेंट्स खोल दो ताकि सिनुकुनी अंदर आ सके। लेकिन यहाँ पर सोल्जर्स बोलते हैं कि मास्टर हमारे वहां पर सोल्जर्स हैं तो पहले हम उन्हें निकाल दें फिर हम उसको अंदर आने देते हैं। लेकिन scesar बोलता है कि मैंने तुरंत बोला है, तुरंत काम करो। यहाँ पर सोल्जर्स बोलते हैं कि पर हमारे सौ साथी वहां पर हैं और वो मर जाएंगे। यहाँ पर scesar बोलता है कि मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, तुम मारे जाओ चाहे जियो, तुम गिनी पिग्स हो और मुझे घंटा परवाह तुम्हारी नहीं है। मेरे पास और भी लोग आ जाएंगे और वो रिप्लेसमेंट की तरह काम करेंगे। तो यहाँ पर सोल्जर्स पहले शौक में आ जाते हैं कि scesar ने हमारे बारे में क्या बोल दिया, लेकिन उनको लगता है कि मास्टर हमें बेवकूफ बना रहा है, हमसे मजाक कर रहा है और ओपोनेंट को बेवकूफ बना रहा है।
अब वो लोग क्या करते हैं, एयर वेंट्स खोल देते हैं, जिसके बाद सीजर क्या करता है, सिनुकोनी को पूरा अपने ऊपर ले लेता है और वो एक मॉन्स्ट्रस फॉर्म सी बना लेता है, मतलब काफी फूल सा जाता है। और वो बोलता है कि मुगीवारा ये देखो, ये है एक साइंटिस्ट की पावर। और यहाँ पर सीजर अपना नाम रखता है the king of the land of death. अब सीजर क्या करता है, अपने ही साथियों को स्टैच्यू बनाना शुरू कर देता है और जो सोल्जर्स कंट्रोल रूम में बैठकर ये सारा हादसा देख रहे होते हैं वो समझ जाते हैं कि हमें मास्टर ने धोखा दिया है। लूफी रूम छोड़कर बाहर की तरफ भाग जाता है, जिसके बाद क्या होता है, ऊसोप बोलता है कि तुम लोग अगर साइड हटो तो मैं कंट्रोल सीट पर बैठूं ताकि मैं अपने दोस्तों की मदद कर सकूं। यहां पर जो सोल्जर्स होते हैं वो बोलते हैं कि हमें धोखा हुआ है, हमारे साथ धोखा किया गया है, तुम्हारा कैप्टन भी तो तुम्हें छोड़कर भाग गया है, वो भी धोखेबाज है। ऊसोप बोलता है ओए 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 आराम से, तुम मेरे कैप्टन की मेरे सामने ही बुराई कर रहे हो, वो धोखा देने वालों में से नहीं है। अगर वो दगाबाज होता तो सबसे पहला इंसान मैं होता जो उसे छोड़कर जाता। वो कभी भी हमारे ऊपर भरोसा करना नहीं छोड़ता है, तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उसकी उम्मीदों पर खड़े उतरें। तुम्हें भी मेरे कैप्टन पर भरोसा करना चाहिए। अब लूफी अपने थर्ड गियर का यूज करता है, उनमें हाकी चढ़ाता है और एक अटैक यूज करता है जिसका नाम होता है गोमू गोमू नो ग्रिजली मैग्नम, और वो ये अटैक दे मारता है सीजर के ऊपर। सीजर को शुरुआत में लगता है कि वो इस अटैक को झेल लेगा, लेकिन जब उसे पता पड़ता है कि ये अटैक उसकी लीग से बाहर है तो वो बोलता है कि ओ, ओ मुगीवारा, अच्छा ठीक है तुम मेरे अंडर में काम कर सकते हो, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी होती है और लूफी उसे हरा देता है। लूफी सीजर को हरा देता है और जो लोग बैठकर एक्सपेरिमेंट देख रहे होते हैं वो बोलते हैं कि ये कोई एक्सपेरिमेंट था या फिर हमारे साथ मजाक हो रहा है, इस बच्चे ने सीजर को ऐसे ही हरा दिया। वहां पर कुछ और लोग भी बैठे होते हैं, वो बोलते हैं कि दुनिया को इनके अलायंस के बारे में पता चलना चाहिए। बिग मॉम पायरेट से बोलते हैं कि मामा को इस बच्चे के बारे में जानना चाहिए। अब क्या होता है, चॉपर मोचा को लेकर वहां से निकल जाते हैं, लेकिन चॉपर को सही रास्ता पता नहीं होता है, तो ऊसोप उसकी मदद करता है सही रास्ता दिखाने में। इसके बाद चॉपर के पास ब्रुक भी पहुंच जाता है। ब्रुक की हालत खराब होती है क्योंकि कीनेमोन अब स्टैचू बन चुका होता है। वो चॉपर को बताता है कि कीनेमोन स्टैचू कैसे बना। एक हमें बच्ची मिली थी, बच्ची ने बताया कि मोमो एक ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और फिर आपको पता है आगे का। तो ये कहानी सुनकर वो धुएं में घुस जाता है।
अब क्या होता है, नामी, जोरो, सांजी ये सब लोग पहुंच जाते हैं लूफी के पास। अब ये लोग इंतजार कर रहे होते हैं चॉपर और ब्रुक का। इधर लॉ और स्मोकर भी लूफी लोगों के पास पहुंच जाते हैं एक ट्रॉली सी लेकर, जिसमें पहले एसएडी गैस को इधर से उधर ट्रांसफर किया जाता था। उसी चीज को लॉ लेके आता है और बोलता है कि हम सब इसमें बैठकर निकल जाएंगे। लूफी स्मोकर और लॉ को देखकर बहुत खुश होता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि बफलो और बेबी फाइव punk hazard में बस पहुंचने वाले होते हैं, लेकिन इन्हें punk hazard में देखने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही होती है क्योंकि पूरे आइलैंड में धुआं ही धुआं होता है। जिसके बाद बफेलो क्या करता है, थोड़ा सा धुआं साफ करता है तो इन्हें जो है अपना टैंकर नजर आता है। जिसके बाद क्या होता है, इन्हें कोई चीज टैंकर से टकराने की आवाज आती है। जब ये लोग थोड़ा सा पास जाते हैं और ध्यान से देखते हैं तो वहां पर इन्हें सीजर नजर आता है। जिसके बाद बफेलो क्या करता है, फोन करता है डोफ्लामिंगो के पास और उसे बताता है कि भैया सीजर की तो हालत खराब कर दी है, इन्होंने उसे पीट दिया है। तो यहां पर डोफ्लामिंगो बोलता है कि सीजर को ठीक करो और फटाफट उसे यहां पर लेके आओ। इसके बाद वो पूछता है कि मोनेट और वर्गो का क्या करें, लेकिन बेबी फाइव उसे रोकती है और बोलती है कि जैसा वो बोल रहा है वैसा ही करो, उसके पीछे कोई वजह जरूर होगी। अब क्या होता है, डोफ्लामिंगो बोलता है कि अभी भी लक मेरी तरफ है, जब तक सीजर मेरे पास है तब तक मैं एसएडी गैस को और बना सकता हूं, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लॉ लूफी लोगों से बोलता है कि तुम लोग फटाफट से ट्रक में बैठो और हम यहां से निकलते हैं, लेकिन लूफी बस चॉपर और ब्रुक की राह देख रहा होता है। इधर बेबी फाइव और बफेलो जब और पास आने की कोशिश करते हैं तभी इनकी नजर पड़ती है जनरल फ्रैंकी के ऊपर। फ्रैंकी की नजर बेबी फाइव के ऊपर पड़ती है और वो उसके ऊपर हमला कर देता है, लेकिन बेबी फाइव भी कम नहीं होती है, उसके पास भी अपने वेपन्स होते हैं और वो फ्रैंकी के ऊपर अपने वेपन से जोरदार हमला कर देती है, जिसके बाद उसे लगता है कि मैंने फ्रैंकी को धो दिया। लेकिन जब वो देखती है कि फ्रैंकी को कुछ नहीं हुआ है तो उसके तोते उड़ जाते हैं। अब बेबी फाइव भी सीरियस हो जाती है, वो अपने वेपन्स फेंक देती है और वो अपनी पावर दिखाती है। बेबी फाइव एक डेविल फ्रूट यूजर होती है और उसका फ्रूट उसे अपने बॉडी पार्ट्स वेपन्स बनाने की पावर देता है। बेबी फाइव अपने आप को एक वेपन में ट्रांसफॉर्म कर लेती है और बफलो उसे एक वेपन की तरीके यूज कर रहा होता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है सीजर। सीजर बोलता है, मैं हिल नहीं पा रहा हूं, क्या मैं मर गया, मैं कहां पर हूं?
ये सब उनकी वजह से हुआ है। और अब सीजर को किसी के दिल धड़कने की आवाज़ आती है। वो अपनी जेब में हाथ डालता है और वो देखता है कि स्मोकर का दिल तो मेरे पास है और वो उसमें एक नुकीली चीज़ घुसाने वाला होता है। इधर लॉ बोलता है कि तुम सब भी ट्रक में बैठ जाओ, हमें निकलना होगा। लेकिन लूफी तस से मस होने का नाम नहीं ले रहा होता है और ताशिकी भी वहां से अभी नहीं जाना चाहती है क्योंकि उसके सोल्जर्स भी अभी नहीं आए होते हैं। अब ब्रुक और चॉपर भी लूफी लोगों के पास पहुंच जाते हैं। इधर ऊसोप को भी सी स्टोन की हथकड़ियां मिल जाती हैं और वो भी लूफी के पास पहुंच जाता है और फिर वो लोग वहां से निकल जाते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि डोफ्लामिंगो के पास फोन आता है मोनेट का कि हेलो, मैं मोनेट बोल रही हूँ। यहाँ पर डोफ्लामिंगो बोलता है कि अरे मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है, वर्गो हार गया, सीजर भी हार गया, लेकिन तुम जिंदा हो। सुनो, मैं चाहता हूं कि तुम उन सबको मार दो। वो बताता है कि punk hazard में एक बटन है और अगर तुम उस पर दबा दोगी तो पूरी punk hazard तबाह हो जाएगी। मोनेट बोलती है तुम्हें बोलने की ज़रूरत नहीं है, मैं वहीं पर हूँ और मैं ये भी जानती हूँ कि तुम ही पायरेट किंग बनोगे। और अब वो बटन को दबाने वाली होती है। दोस्तों उसके चेहरे पे एक स्माइल होती है। यस हाँ, ये चीज़ हमें सिखा रहे होते हैं ये कैरेक्टर कि आप जो कुछ भी जिंदगी में करो उसका अफसोस मत करना, और अगर अफसोस करना है तो फिर वो काम मत करना। इस यही चीज़ हमें दोस्तों वर्गो भी दिखाता है। जब डोफ्लामिंगो वर्गो का शुक्रिया अदा करता है, वो उससे बोलता है कि सब काम करने के लिए शुक्रिया, और वर्गो के चेहरे पे भी एक स्माइल होती है। वो भले ही विलन था, बुरा था, कैसा भी था, लेकिन जो उसके चेहरे पे स्माइल होती है ना दोस्तों, वो बहुत कुछ बयां कर रही होती है उस टाइम पर। और अब मोनेट बटन पे उंगली रख देती है और एक धमाका होता है और यहीं पर एपिसोड ख़त्म हो जाता है। मिलता हूं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।